नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। दिल्ली kisan andolan में जा रहे कर्नाटक के किसानों को मंगलवार सुबह उज्जैन ले जाया गया है। ये वही किसान हैं जिन्हें सोमवार रात भोपाल रेलवे स्टेशन पर कर्नाटक एक्सप्रेस ट्रेन से उतार लिया गया था। उज्जैन लाए जाने पर किसानों ने नारेबाजी की। 50 से ज्यादा किसानों को भोपाल के अशोका गार्डन इलाके में मनवा मैरिज गार्डन में ठहराया गया था। इनमें 25 महिलाएं भी हैं। किसानों का कहना है कि उन्हें जबरदस्ती ट्रेन से उतार लिया गया, वापस कर्नाटक जाने के लिए कहा गया है। वहीं धारवाड़ के किसान नेता परशुराम ने बताया कि हम दिल्ली जा रहे थे। भोपाल पुलिस ने सोमवार तड़के 3 बजे जबरदस्ती ट्रेन से उतार लिया। हमसे कहा कि कर्नाटक वापस जाओ। हमने मना करते हुए कहा कि हम दिल्ली जाएंगे। आज हम लोगों को ट्रेन में बैठाकर उज्जैन ले आए। वहीं उधर मामले में पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने मामले में आज सुबह एक्स पर लिखा, बीजेपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव किसानों से इतने क्यों घबरा रहे हैं? मोदी गारंटी के अंतर्गत kisan andolan समाप्त करने के लिए जो वादे किए थे पूरे नहीं हुए, इसके लिए यह आंदोलन आज दिल्ली में हो रहा है। वादे पूरे करो, एमएसपी हमारा अधिकार है, लागू करो। मोदी जी आपकी गारंटी का सवाल है। दिल्ली में आज किसानों का आंदोलन है। 12 फरवरी की रात चंडीगढ़ में 5.5 घंटे चली मीटिंग में किसान नेताओं और केंद्रीय मंत्रियों के बीच न्यूनतम समर्थन मूल्य गारंटी कानून और कर्ज माफी पर सहमति नहीं बन पाई। इसके बाद किसान मजदूर मोर्चा के संयोजक सरवण सिंह पंधेर ने दिल्ली कूच का ऐलान कर दिया। आंदोलन को देखते हुए दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के बॉर्डर सील हैं। हरियाणा के 7 जिलों में इंटरनेट बंद है। वहीं 15 जिलों में धारा 144 लागू की गई है। हरियाणा और दिल्ली के सिंघु और टिकरी बॉर्डर भी सील कर दिए गए हैं। दिल्ली में भी कड़ी बैरिकेडिंग की गई है। वहीं यहाँ एक महीने के लिए धारा 144 भी लागू कर दी गई है। बता दें कि लोगों को जुटाने और ट्रैक्टर्स की एंट्री पर भी रोक लगा दी गई है।